हमने लास्ट वीडियो में इस फोटो के बारे में बात की थी कि इस फोटो में आपको ढूंढना है कि आखिर इस फोटो के अंदर क्या मिस्ट्री है। तो कुछ सब्सक्राइबर ने कमेंट करके मुझे आंसर भी दिया है और वो आंसर सही भी था, लेकिन जो भी इस फैक्ट के बारे में नहीं जानते हैं कि आखिर इस फोटो के अंदर क्या मिस्ट्री है, तो चलिए जानते हैं इस मिस्ट्री के बारे में। इस फोटो को ध्यान से देखिए। देखिए इसके अंदर ये जो गर्ल बैठी हुई है, इसके शोल्डर के ऊपर हाथ तो है लेकिन उस हाथ की बॉडी बाजू में गायब है, है ना दोस्तों। ये फोटो तकरीबन 50 से 60 साल पुरानी फोटो है और उस समय में किसी भी टाइप की फोटो एडिटिंग नहीं हुआ करती थी, यानी कि ऐसे कोई डिवाइस ही नहीं थे जिससे आप किसी फोटो को एडिट कर सको। ये फोटो किसी एक रैंडम इंसान के हाथ में आई थी और उस इंसान ने इस फोटो में ध्यान से देखा तो वो इंसान बिल्कुल ही चौंक गया कि अरे भाई ये हाथ तो यहाँ पे है लेकिन बॉडी कहाँ पे गई। फिर ये फोटो अचानक से सोशल मीडिया के अंदर फैल गई और इसके ऊपर काफी रिसर्च भी हुए और साबित हुआ कि ये फोटो बिल्कुल ही ओरिजिनल है, इसमें कोई भी एडिटिंग नहीं की गई है और इस फोटो को one of the most mysterious photo में शामिल कर लिया है ना। बहुत ही अजीबोगरीब फोटो। क्या आप जानते थे इस फैक्ट के बारे में? कमेंट बॉक्स जरूर करना।
Fact number 2.
अब हम बात करेंगे दुनिया की, हमारे पूरे एंटायर अर्थ की सबसे महंगी चीज के बारे में। जी हाँ दोस्तों, दुनिया की सबसे महंगी चीज के बारे में अगर हम बात करें तो आपको कोई बड़ा आइलैंड दिखेगा या फिर कोई लग्जरियस हाउस या फिर कोई सोना या फिर कोई धातु दिखेगी, लेकिन इनमें से एक भी चीज दुनिया की सबसे महंगी चीज नहीं है। तो चलिए जानते हैं इस फैक्ट के बारे में। इस फोटो को ध्यान से देखिए, ये है दुनिया की सबसे महंगी चीज जिसको हम इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के नाम से जानते हैं और इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को बनाने के लिए तकरीबन 160 बिलियन डॉलर का खर्च हुआ था और उसको अगर हम इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें तो ये शायद इतना होगा। देखिए ये पढ़ के मुझे बताना कि ये कितना होता है। किसमें बताएंगे? कमेंट में बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो दुनिया की सबसे महंगी चीज है, इससे महंगी चीज कोई भी नहीं है। अगली बार अगर कोरोना खत्म हो जाए ना तो वेकेशन करने यहाँ पे चले जाना, बहुत ही मजा आएगा। जाना जरूर जाना।
Fact number 3.
हम इंसान ऐसा सोचते हैं कि इस पृथ्वी में सिर्फ इंसान ही अकेले ऐसे जीव है जो किसी दूसरे इंसान के साथ प्यार करते हैं और उनके साथ शादी भी करते हैं, लेकिन इस सोच को हमारे साइंस ने बिल्कुल ही गलत साबित कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, अब इस पृथ्वी में सिर्फ इंसान ही अकेले नहीं है कि जो दूसरे इंसान के साथ प्यार करते हैं, बल्कि जानवरों के अंदर भी ऐसी प्रजाति पाई गई है जो उनके जैसे दूसरे जानवर के साथ प्यार करते हैं और शादी भी करते हैं और एक साथ रहते भी है। जी हाँ दोस्तों, इस फोटो में ध्यान से देखिए, ये वही जीव है जो अपनी जिंदगी सिर्फ एक ही पार्टनर के साथ पूरी लाइफ बिताना पसंद करते हैं, जिसके अंदर भेड़िए, बंदर, लंगूर, यहाँ तक कि दीमक भी इंक्लूड होता है। और ये सभी जीव हम इंसानों की तरह उनके जैसे जीव के साथ प्यार भी करते हैं और उनके साथ शादी करके अपने पार्टनर के साथ पूरी लाइफ बिताते भी है। है ना काफी अजीबोगरीब फैक्ट, लेकिन ये साइंटिफिकली प्रूवन फैक्ट है। अगर आप चाहे तो गूगल में जाकर सर्च कर सकते हैं।
Fact number 4.
अब हम बात करेंगे दुनिया की सबसे बड़ी इमारत के बारे में। अरे रुकिए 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 भाई, रुकिए रुकिए, ये वाली इमारत नहीं, इससे भी बड़ी इमारत के बारे में हम बात करेंगे। ये वाली तो पुरानी हो गई। तो चलिए इस फोटो को ध्यान से देखिए। ये है दुनिया की सबसे बड़ी इमारत जो कुछ सालों के अंदर कंप्लीट हो जाने वाली है और ये इमारत सऊदी अरब में बन रही है, जिसका नाम है जेड्डा टावर, जो आपकी स्क्रीन में दिखाई दे रही है। और तो और इसकी खास बात तो ये है कि ये दुनिया की सबसे बड़ी इमारत तो है ही, लेकिन इसकी हाइट सुनकर ही आपको चक्कर आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस इमारत की हाइट है तकरीबन 1 किलोमीटर, यानी कि जमीन से लेकर ऊपर जाने तक 1 किलोमीटर जितनी लंबी इमारत है। सोचिए कि ये इमारत कितनी बड़ी होगी, जो जल्दी बुर्ज खलीफा का रिकॉर्ड तोड़ने वाली है।
Fact number 5.
चलिए दोस्तों, अब जादू टाइम। अब हम जादू करके देखेंगे। मेरे पास ये एक स्प्रे की बोतल है, इसको मैं अपने टी शर्ट के ऊपर स्प्रे करूंगा और ये दूसरे कलर का टी शर्ट बन जाएगा। तो चलिए टेस्ट करते हैं। क्यों हो गया ना दूसरे कलर का टी शर्ट। ये है FactNovels का जादू। तो चलिए जानते हैं इस फैक्ट के बारे में। दोस्तों, एक famous fashion designer Manuel Torres ने एक ऐसे स्प्रे का इजाद किया है जिसकी मदद से अगर आप उस स्प्रे को बिना कपड़े पहने अपने शरीर के ऊपर ऐसे स्प्रे करेंगे, यानी कि आपको ऐसे स्प्रे करना है जैसे कि आप कोई टी शर्ट की ड्राइंग कर रहे हो, और फिर उसको थोड़ी देर के लिए सूखने देना है। और जब भी वो स्प्रे सूख जाएगा तब जैसे हम टी शर्ट निकालते हैं ना, वैसे ही ये स्प्रे इस कदर सूख जाएगा कि ये कपड़े का रूप धारण कर लेगा। जी हाँ दोस्तों, ये सही में ऐसा एक केमिकल बनाया है इस भाई ने, जिसकी मदद से आपको सिर्फ स्प्रे करके ही एक नया टी शर्ट मिल जाएगा। अगर यकीन नहीं आता तो इस फोटो को ध्यान से देखिए। जी हाँ दोस्तों, ये वही टेक्निक है जिससे आप स्प्रे कर कर कोई टी शर्ट बना सकते हैं। तो ये बहुत ही गजब सी इन्वेंशन है कि सिर्फ स्प्रे की मदद से हम कोई टी शर्ट बना सकते हैं। और सिर्फ टी शर्ट बनाना ही नहीं, आप इस टी शर्ट का रीयूज भी कर सकते हैं। यानी कि एक बार इस टी शर्ट को पहन लिया, वापस इसको अच्छी तरीके से रगड़ रगड़ के धो दिया, फिर उसको सूखा भी दिया, अरे यहाँ तक कि इस्त्री भी कर दी, तो भी इस टी शर्ट को कुछ भी नहीं होने वाला है। ये टी शर्ट हमारे इस नॉर्मल टी शर्ट की तरह एकदम अच्छी तरीके से रहेगा, इसको कुछ भी नहीं होगा। है ना गजब सा इन्वेंशन यार। ये साइंस हम इंसानों को कहाँ पे लेके जाएगा, सोचिए जरा सोचिए।
Fact number 6.
अरे ये टी शर्ट तो अभी तक यहाँ पे ही है, चेंज ही नहीं हुआ। चलिए चेंज कर लेते हैं और हमारा FactNovels वाला टी शर्ट पहन लेते हैं। तो चलिए चेंज करते हैं। हाँ अब ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इस फोटो को ध्यान से देखिए। ये कार्टून आपने बचपन में जरूर देखा होगा, है ना? जी हाँ दोस्तों, tom and jerry. ये कार्टून ना देखा हो ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है, है ना? इसमें चूहा और बिल्ली झगड़ते भी है और एक साथ रहते भी है, जो कुछ हमारे रियल लाइफ जैसा ही माहौल है। लेकिन इस कार्टून का अंत बहुत ही दुखद तरीके से दिखाया गया था, जिसमें टॉम और जेरी दोनों की मौत हो जाती है, वो भी सुसाइड की वजह से। इस लास्ट एपिसोड के अंदर टॉम की गर्लफ्रेंड टॉम को धोखा दे देती है, इस वजह से टॉम उदास हो जाता है और फिर उसके साथ साथ जेरी की भी गर्लफ्रेंड उसको धोखा दे देती है। फिर दोनों एक साथ एक ट्रेन की पटरी में उदास होकर बैठ जाते हैं, उनको जीने की कोई चाह ही नहीं रहती है। और फिर लास्ट सीन में ट्रेन में कट जाने से दोनों की मौत हो जाती है। लेकिन अगर हम रियल लाइफ में देखें तो ऐसे आत्महत्या करना बिल्कुल ही सही बात नहीं है। अगर हमें कोई चीज छोड़कर चली जाती है तो उसका दुख नहीं मनाना चाहिए, बल्कि हमें कोई दूसरे राह पर अपनी मंजिल ढूंढनी चाहिए, है ना? बिल्कुल सही बात। तो हिम्मत मत हारिए, माउंटेन ड्यू पीजिए और उसके साथ FactNovels देखिए।
Fact number 7.
इस फोटो को ध्यान से देखिए। ये फोटो का यूज आपने अपने कंप्यूटर में जरूर किया होगा, है ना? जी हाँ दोस्तों, हमारे कंप्यूटर के विंडोज 98 में और विंडोज XP 2000 में ये वाली फोटो इनबिल्ट फोटो हुआ करती थी। तो जानने वाली बात ये है कि इस फोटो को आखिर कहाँ से कैप्चर किया गया है। तो चलिए जानते हैं इस फैक्ट के बारे में। दोस्तों इस जनाब को देखिए, ये वही जनाब है जिसने इस विंडोज XP की फोटो को खींचा था, जिनका नाम है चार्ल्स ओ रियर, जिन्होंने विंडोज XP के फोटो को खींचा था। और ये one of the most famous wallpaper में से एक है। क्या आपने इस वॉलपेपर का यूज किया था? कमेंट बॉक्स जरूर करना।
Fact number 8.
बहुत ही अजीबोगरीब बात है कि कुछ साइंटिस्ट का जन्म और मृत्यु कुछ रहस्यमय चीजें ही हमें दिखाती है। तो चलिए जानते हैं इस फैक्ट के बारे में। दोस्तों, जब सदी के सबसे बड़े वैज्ञानिक स्टीफन हॉकिंस का जन्म हुआ था, तब उसी तारीख को दुनिया के सबसे मशहूर वैज्ञानिक गैलीलियो की मृत्यु हुई थी। ये है सबसे पहली मिस्ट्री और ये भी आपको कॉमन लगेगा। लेकिन जब सर स्टीफन हॉकिंस की जिस दिन मृत्यु हुई थी, तब उसी तारीख को सबसे मशहूर वैज्ञानिक एल्बर्ट आइंस्टाइन का जन्म हुआ था। ये कनेक्शन कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्यों, है ना गजब?
Fact number 9.
सन 2009 में एक बहुत ही अजीबोगरीब घटना घटित हो गई, जिसमें हम इंसानों के पास कितनी दिमागी ताकत है वो साबित हो जाता है। तो चलिए जानते हैं इस फैक्ट के अंदर। दोस्तों, सन 2009 में फिनलैंड देश के अंदर एक चोर को पकड़ने के लिए एक मच्छर का सहारा लिया गया था। जी हाँ दोस्तों, तो जरा ध्यान से समझिए। तो एक बार वहां पे क्या हुआ था कि एक घर के अंदर चोरी हुई थी और जिस चोर ने चोरी की थी वो चोर इतना शातिर था कि उसने एक भी सबूत नहीं छोड़ा था। वहां पे पुलिस वालों ने बहुत ट्राई की, लेकिन उस चोर ने इतना दिमाग लगाकर चोरी की थी कि एक सबूत भी पुलिस वालों को नहीं मिला। लेकिन चोर चोरी कितनी भी कर ले, लेकिन एक बार पकड़ा तो जरूर जाता है, है ना? तो वहां पे एक बहुत ही गजब तरीके से चोर को पकड़ा गया था और वो क्या तरीका था चलिए जानते हैं। जहाँ पे चोरी हुई थी वहां पे फिनलैंड की पुलिस इन्वेस्टिगेशन करने गई और उन्होंने पूरी जगह छान ली, लेकिन कोई भी सबूत नहीं मिला। लेकिन वहां पे एक मृत मच्छर यानी कि एक मरा हुआ मच्छर मिला। तो उस मच्छर को पुलिस ऑफिसर ने एक बैग में डालकर अपने साथ वो ले गए और फिर उस मच्छर के खून को निकाला और मच्छर के खून को निकालने के बाद उस खून का डीएनए टेस्ट किया और डीएनए टेस्ट करने के बाद उस चोर को ढूंढ निकाला गया। यानी कि ये वही मच्छर था जिसने उस चोर को काटा था। और इस तरीके से मरे हुए मच्छर में से फिनलैंड की पुलिस ने उस चोर को पकड़ लिया था। जरा सोचिए दोस्तों कि वहां की पुलिस कितनी स्मार्ट होगी कि एक मरे हुए मच्छर में से भी खून निकालकर चोर को पकड़ लिया।
Fact number 10.
और अब बारी आ गई गजब से फैक्ट को जानने की। तो इस फोटो को ध्यान से देखिए, है ना बहुत ही अजीबोगरीब जीव जिसकी बॉडी में आप आर पार देख सकते हैं। ये देखिए हार्ट दिख रहा है, अरे पूरी बॉडी दिख रही है यार। तो चलिए जानते हैं कि ये कौन सा जीव है। वापस इस फोटो को ध्यान से देखिए। जी हाँ दोस्तों, ये है एक मेंढक। ये बहुत ही अजीबोगरीब सा मेंढक है जिसको भगवान ने इस प्रकार बनाया है कि इसकी बॉडी पूरी ट्रांसपेरेंट है। हम इसकी बॉडी के अंदर हर एक पार्ट को देख सकते हैं। और इस मेंढक का नाम है glass frog, जो बहुत ही रेयर और यूनिक सा मेंढक है। और अगर आपको इस मेंढक को देखना हो तो ये मेंढक आपको देखने को मिलेगा कंबोडिया, कोस्टारिका और इक्वेडोर के जंगलों के अंदर, जहां पे इनकी कुछ प्रजातियां अभी तक जिंदा है। और अगर आप इस मेंढक को देखोगे तो आपको बिल्कुल यकीन नहीं होगा कि ये एक्चुअली में एग्जिस्ट करता है। ये मेंढक खूबसूरत होने के साथ साथ बहुत ही जहरीला है। अगर इसको कोई जीव खा लेता है तो उसकी मौत निश्चित है। है ना बहुत ही यूनिक सा और बहुत ही क्यूटी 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 सा मेंढक। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स प्लीज, और इस वीडियो में आप लोग कैसे भी करके मुझे 1000 लाइक दिलवा दीजिए प्लीज यार। 1000 लाइक तो हो जानी चाहिए, कैसे होगी वो मुझे नहीं पता, बस हो जानी चाहिए। और हाँ, अगर आप हमारी वीडियो में नए हैं तो प्लीज यार सब्सक्राइब तो करके ही जाना। ये बटन देखिए, ये नीचे वाला, ये हाँ ये बटन आपको प्रेस करना है। और हाँ, साथ में ये ऑल वाला बटन भी दबा देना ताकि हमारी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में ऐसे ही गजब से और ऐसे ही यूनिक से फैक्ट के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, see you and take care.